इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फैम पे एप्लीकेशन के बारे में। यहाँ पर आपको इंटर your Aadhaar number डालने बोलता है और आप यहाँ पर जब नंबर इंटर करते हैं तो एरर आता है please enter valid Aadhaar number. तो अगर आप अपने आधार कार्ड का कोई भी एक गलत नंबर डाल देते हैं तो यहाँ पर इसी तरीके का आपको एरर आएगा। कुछ लोगों के पास अगर आधार कार्ड नहीं बना हुआ होता है तो आप दूसरी तरीके से भी लॉगिन कर सकते हैं बिना आधार कार्ड के। तो आप कंटिन्यू विद मिनिमम केवाईसी पे क्लिक कर दें। तो अब यहाँ पर आपसे पैन कार्ड का ऑप्शन पूछेगा, ठीक है। यहाँ पर आप पैन कार्ड का ऑप्शन भी डाल सकते हैं। यहाँ पर आप अपना पैन कार्ड का ऑप्शन डाल दें और इसके बाद यहाँ से लॉगिन कर पाएंगे। अगर ये नहीं है तो यहाँ पर एक ड्राइविंग लाइसेंस का ऑप्शन भी होता है या आपको यहाँ पर पासपोर्ट का ऑप्शन होता है। जो भी आपके पास है यहाँ पर आप डाल दें तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा और फिर ये वेरीफाई भी हो जाएगा।